क्यस्さ है आप लोग वेलकम तु दिस वीडियो इस वीडियो में हम लोग कंपेर करेंगे महिंद्रा थार को लैंड क्रुजर 2023 के मॉडल के साथ महिंद्रा थार में 2199 CC का एंजिन है और टोयेटा लैंड क्रूजर 2023 मॉडल में 3496 CC का एंजिन है महिंद्रा थार का एंजिन जो है वो 150 HP का है और टोयेटा लैंड क्रूजर का एंजिन 300 HP का है अगर हम बात करें प्राइस रेंज की तो महिंदरा थार की प्राइस 15 से 20 लाग के दिर्मियान है और वहीं पर टोयटा लैंड क्रूजर की प्राइस इंडिया में 2 करोड के आसपास है और पाकिसान में टोयटा लैंड क्रूजर की प्राइस 15 करोड रुपीज है अगर हम बात करें इन दोनों कार्ज के औरीजन कंट्री की तो महिंदरा थार जहाए उसका औरीजन कंट्री इंडिया है और टोयेटा लैंड क्रूजर जहाए इस गाड़ी का औरीजन कंट्री जपाइन है महिंदरा थार के एक साल में गलोबली 55,000 यूनिट सोल्ड होते हैं और टोयेटा लैंड क्रूजर के एक साल में दो लाक से भी जादा यूनिट सोल्ड होते हैं लेकिन महिंद्रा थार के इंडिया में सोल्ड होते हैं 55,000 और टोयटा लैंड क्रूजर के ग्लोबली 2,00,000 यूनिट सोल्ड होते हैं एक साल में इसके लावा दोनों गाड़ियों में महिंद्रा थार में भी 4-wheel drive की option आपको मिलती है और टोयटा लैंड क्रूजर में भी आपको 4-wheel drive की option मिलती है अगर बात की जाए safety ranking की तो महिंद्रा थार की safety ranking 4 star है और वहीं पर टोयटा लैंड क्रूजर की safety ranking 5 star है durability की अगर बात की जाए तो महिंद्रा थार की durability ranking 3 star है और टोयटा लैंड क्रूजर की durability ranking 5 star है अगर बात किजाए comfort ranking की तो महिंद्रा थार की comfort ranking 3 star है और Toyota Land Cruiser की comfort ranking 5 star है तो यह थी आज की वीडियो वीडियो में आप लोग कमेंट सेक्शन में यह ज़रू बताएगा इन दोनों गाड़ियों में से आपकी 4 wheel drive की option आपको मिलती है और Toyota Land Cruiser में भी आपको 4 wheel drive की option मिलती है